लेटेस्ट खबरे पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारी चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटेस्ट खबरे सबसे पहले जारखंड, बिहार और तटिये आंधर प्रदेश के कुछ हिस्सों में पिछले 24 घंटे में गर्म हवा चली मौसम विभा के अनुसार 24 जून से दक्षिन पश्चिम मानसून के आगे बढ़नाई के स्थिती अनुकूल होने के आसार हैं दक्षिन पश्चिम मानसून विभिन कारणों से पश्चिम मंगाल के मैदानी इलाके पूर्वी भारत, समेत असम, महराष्ट्र, चतीसगर, ओडिशा, पश्चिम मंगाल, जारखंड, बिहार और मध्या प्रदेश के कुछ हिस्सों में 23 से 25 जून के बीच आगे का अनुमान है, पूर्वी उत्तर प्रदेश, मध्या प्रदेश, गुजरात, पस्चिम बंगाल, पस्चिम उत्तर प्रदेश, हरियाना, चंडिगर, दिल्ली, हिमाचल प्रदेश और पस्चिम राजस्थान के कुछ हिस्सों में तथा मध्या प्रदेश के शेश हिस्सों द स्तापमान दर्ज किया गया अगले 24 घंटे में कुंकन और गोवा में कहीं-कहीं बहुत तेजों और कहीं-कहीं अतीवरिष्टी का अनुमान है इसके साथ ही मद्य महाराष्ट, थर्टियंग और दक्षन आंतरिक करनाटक और केरल के कुछ हिस्सों में बहुत तेज बारिष होने का अनुमान है असाम, मेघाला, मराठवाडा, विदर्भ और उत्तर आंतरिक करनाटक में तेज बारिष होने के आसार है पस्चिम बंगाल के परवतियक क्षेत्र, सिक्किम, उडिसा, बिहार, जारखंड, उत्तर प्रदेश, थर्टियंग आंधर प्रदेश, तेलंगाना, रायलसीमा और तमिलनाडू के कुछ हिस्सों में आंधी और तूफान के साथ बारिष हो सकती है अरुनाचल प्रदेश, पस्चिम बंगाल के परवतियक क्षेत्र, सिक्किम, थर्टियंग करनाटक और केरल के अधिक्तर हिस्सों में तथा असाम, मेघाला, कॉंकंड, गोवा, मराट वाडा, अनमान और निकोबार दूइप समू के कई हिस्सों में पिछले 24 घंटे में बा पंजाब, इमाचल प्रदेश, जम्मु कश्मीर, राजस्थान, मध्य प्रदेश, चतीजगर, गुजरात, तर्टियंग आंधर प्रदेश, तिलंगाना, रायला सीमा, तमिलनाडू, उत्तर आंतरिक करनाटक और लक्षद वीप के अलग-अलग हिस्सों में बारिश हुई या फिर गरज के साथ छीटे पड़े, बिहार और उत्तर ब्रदेश में मौसम शुश्क रहा